नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING. तारीख है दोस्तों 5 अक्टूबर 2023 और यहां पर 6 अक्टूबर 2023 के लिए फ्राइडे के लिए, शुक्रवार के लिए, वीकेंड के लिए bank nifty और nifty का एनालिसिस लेकर आपके सामने में हाजिर हूँ। वीडियो और एनालिसिस अगर पसंद आए जरूर फीडबैक करिए। टेलीग्राम चैनल को और RK TRADING mobile app को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको लाइव मार्केट में कॉल्स और स्टडी मटेरियल की प्राप्ति होती है। लेकिन अगर जो कॉल्स पर आप ट्रेड करते हैं तो आप अपने रिस्क के हिसाब से करें, क्योंकि पैसा आपकी है तो जिम्मेदारी भी आपका बनेगा। कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह वहाँ पे नहीं होती। तो चलिए शुरुआत करता हूँ। bank nifty कल कहाँ पे मूवमेंट करेगा? आज जो मैंने कल बताया था कि आज एक शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिल सकता है, क्या मिला? आंसर आएगा पूरा मिला, एकदम मिला भाई। और क्या कल आ सकता है? तो अभी देख लेते हैं कल आएगा कि नहीं आएगा। अब देखिए इंडेक्स ने यानी कि हमारा स्टॉक्स ने, मैंने आप लोगों को कल भी बताया था कि 44,300 और 400 इसका एक बड़ा हर्डल है, उसके आसपास अगर मिलता है तो आपको बेचना है। और मैंने गैप अप वाली स्ट्रेटेजी में भी ये बात बताया था कि 44,400 के आसपास अगर मिल जाता है तो आपको सेल मारना ही मारना चाहिए। और अगर आपने वहां से सेल किया होगा तो दो सौ पॉइंट, 200 पॉइंट मिल गया आपको फौरी तौर पर, है ना। अब यहाँ पर से देखिए आपने जो इंडेक्स चार्ट ने बनाया, एक चीज तो आपको ये क्लियर आ गया कि 44,400 इसका रेजिस्टेंस एरिया है, इसके ऊपर जाने के बाद ही आपको बड़ी तेजी बनेगा। मेरे ख्याल से तो 44,500 के ऊपर टिके उसके बाद। सपोर्ट एरिया अब जो निकल के सामने में आ रहा है, पहला वाला 44,000 और दूसरा वाला तैंतालीस आठ सौ। तैंतालीस आठ सौ से लेके ये जो ये एरिया आप देख रहे हैं ये एक सपोर्ट एरिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं तैंतालीस आठ सौ और 44,000 आपका एक सपोर्ट एरिया बन चुका। क्लियर हो गया। अब इसको समझते हैं कि कल आपका लेवल कहाँ पे बनेगा। तो आज अगर आप ध्यान से चार्ट को देखें तो एक प्राइस चैनल जो ऊपर से नीचे की तरफ में आया है, एक तरह का आप फ्लैग भी बोल सकते हैं, एक तरह का प्राइस चैनल भी, भी बोल सकते हैं, क्योंकि फ्लैग इसको मैं यहाँ से नहीं बोल पा रहा हूँ इसलिए क्योंकि पोल छोटा है, फ्लैग बड़ा हो जाता है, इस वजह से यहाँ इससे प्राइस चैनल की बात करेंगे। प्राइस एक तो ये हो गया। दूसरा ये एरिया आप ध्यान से देख रहे हैं तो ये एक रेजिस्टेंस एरिया था जिसके ऊपर नहीं जा पा रहा था, पूरा दिन फंस गया था। लेकिन अगर इसी रेजिस्टेंस एरिया से एक लाइन को मैं इस तरह से ड्रॉ करूं तो आप देखेंगे कि अब ये अपने इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन को सपोर्ट बना लिया। ये जो रेजिस्टेंस था ट्रेंड लाइन का, अब वो ट्रेंड लाइन यहाँ पे सपोर्ट की तरह से भूमिका में निभा रहा है। तो कुछ चीजें क्लियर आ गया कि अगर आपको खरीदारी का मौका चाहिए और ये इंडेक्स इस तरह से बाउंस करके ऊपर की तरफ में जाता है तो हो सकता है दोबारा से चौवालीस चार सौ को क्लेम करे, लेकिन इसके लिए आपको ब्रेकआउट करना करना होगा इसके ऊपर चौवालीस दो सौ पचास के ऊपर या चौवालीस दो सौ पचहत्तर के ऊपर। तो आपको क्लियर निकल के आ गया कि चौवालीस हजार दो सौ पचहत्तर या दो सौ पैंसठ भी पकड़ सकते हैं, इसके ऊपर जाएंगे तो आपको एक बाइंग सिचुएशन बन सकता है। और इस कंडीशन में जो आपके टारगेट बनेंगे, छोटा वाला टारगेट चौवालीस तीन सौ और बड़ा वाला टारगेट चौवालीस चार सौ के आसपास का बनेगा। क्लियर हो गया, यहाँ तक आपको बन सकता है। अगर ये चौवालीस चार सौ के ऊपर सस्टेन करता हुआ रह गया तो नेक्स्ट टारगेट आपको चौवालीस पाँच सौ से लेके चौवालीस छह सौ के आसपास का बनेगा। ठीक है, तो ये चीजें हो गई। अब देखिए चौवालीस पाँच सौ पहुंच जाए और छह सौ, अगर ये एरिया पे, ये एरिया पे आपको मिलता है तो यहाँ पर से एक सेलिंग का पोजीशन बनाना चाहिए चौवालीस छह सौ के नज़दीक, क्योंकि वहां पर भी आपको एक बड़ा हर्डल आप यहाँ पे से देख पा रहे हैं, तो इस हर्डल के ऊपर हम लोग टिकते नहीं है, गिर जाते बार बार। और अगर ये गलती से भी चौवालीस सात सौ पर मिल जाए, सात सौ पचास पे, तब तो सेल करना ही करना चाहिए, क्योंकि चौवालीस सात सौ पर ऑलरेडी हमारा बड़ा रेजिस्टेंस सात सौ पचास सात सौ पर बैठा हुआ है। यहाँ तक आप समझ में आपको आ गया कि कहाँ कहाँ पर आपकी बाइंग बनेगी और कहाँ पर सेलिंग बनेगी। मैं चौवालीस छह सौ तक में ही भागने की बात करूंगा। बहुत अच्छा हो जाए, किस्मत साथ दे दे तो चौवालीस सात सौ से लेके चौवालीस आठ सौ के टारगेट बनेंगे। आया तो ठीक है, नहीं तो याद रखने में क्या जाता है, रख लेंगे इसको ध्यान में, ठीक है। आया तो ठीक है, चला जाएगा। कॉल ऑप्शन इस कंडीशन में आप चौवालीस हजार तीन सौ के स्ट्राइक प्राइस का आप कॉल ऑप्शन ले सकते हैं। इंडेक्स ऊपर चलेगा तो ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। ये है bank nifty का बाय साइड का दोस्तों। अब मान लीजिए कि ये इसी तरह से अगर ये गिर गया तब नीचे की साइड में, तो देखिए बहुत अच्छे तरीके से अगर यहाँ से रेजिस्टेंस लेके यहाँ गिरता है नीचे तो हमें सेल करना है चौवालीस एक सौ पचास के नीचे, ठीक है। उसके पहले तो सेलिंग नहीं बनेगा। चौवालीस हजार आप यहाँ पे देख रहे हैं ये पॉइंट चौवालीस हजार एक सौ पचास के नीचे, चौवालीस हजार एक सौ पचास के नीचे आपको सेल का पोजीशन बनाना चाहिए। और इस कंडीशन में जो टारगेट बनेगा पहला वो चौवालीस एक सौ का, और दूसरा टारगेट बनेगा चौवालीस हजार जो कि राउंड नंबर का सपोर्ट एरिया है, जो वीडियो के शुरुआत में मैंने बताया। तो चौवालीस हजार एक सौ चौवालीस हजार कुछ लोग आपको मैं पहले बता चुका हूं कि ये एक साइकोलॉजिकल लेवल का आप सपोर्ट का काम करेगा, तो एक बार यहाँ से आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है। अगर आपने मल्टीपल लॉट ले रखे हैं तो कुछ लॉट यहाँ पे निकाल देना पड़ेगा। अगर ये चौवालीस हजार के नीचे ही टिकना स्टार्ट करता है तो आपको ये पता है कि अपने प्रीवियस लो तैंतालीस नौ सौ से तैंतालीस हजार आठ सौ के आसपास पहुंच सकता है। और एक बार अगर ये तैंतालीस आठ सौ पर पहुंच गया तो यहाँ से ये रिवर्स हो सकता है, यानी कि सेल से फिर ये बाय में जा सकता है, बाउंस कर सकता है। तैंतालीस आठ सौ एक अच्छा सपोर्ट एरिया निकल के आता है जहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकता है। लेकिन चूंकि वो आपने ऊपर से सेल किया हुआ है तो आप चौवालीस हजार दो सौ के स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन या चौवालीस हजार एक सौ के स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन आप लेके चल सकते हैं। इंडेक्स नीचे आने पर ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। क्लियर हो गया। ये है bank nifty का लेवल। अगर ये गैप अप और गैप डाउन होता है दोस्तों, किसी कारण बस bank nifty मान के चलते हैं कि गैप अप हो गया, इन केस अगर ये गैप अप होता है ऊपर की साइड में, मान के चलते हैं कि ये डायरेक्टली ऊपर कल खुलता है गैप अप और चार पाँच सौ पॉइंट खुलता है, तो ये कहीं ना कहीं ऊपर अगर ये गैप अप खुलता है तो ये चौवालीस हज़ार आठ सौ के आसपास खुल सकता है या फिर ये चौवालीस हज़ार सात सौ के आसपास में गैप अप खुल सकता है। अगर इस दोनों में से किसी भी एरिया पे डायरेक्टली गैप अप खुल जाए तो आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आपका काम तब तो बन गया। यहाँ पर परफेक्ट सेल का लेवल बनेगा, परफेक्ट सेल का लेवल बनेगा। नीचे आप टारगेट जो उम्मीद कर सकते हैं इस कंडीशन में चौवालीस छह सौ, चौवालीस हजार पाँच सौ, चौवालीस हजार चार सौ से लेके आज का क्लोजिंग प्राइस चौवालीस तीन सौ तक भी क्लेम करता है। ये बेसिकली फिर ये एरिया आपका सपोर्ट का काम करेगा जो कि 250 से 300 के आसपास का आता है, तो यहाँ तक ये आ सकता है। ये आपको ध्यान रखना है चौवालीस तीन सौ तक। क्लियर हो गया? 600, 500, 400 और 300। ऊपर से आप पुट ऑप्शन लेना चाहें तो आप चौवालीस हजार सात सौ के स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन आप ले सकते हैं। इंडेक्स नीचे आएगा तो ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। ये गैप अप सिनेरियो में। और अगर इनकेस ये गैप डाउन हो गया, उतना ही पॉइंट नीचे खुलता है, तो ये कहीं ना कहीं कहाँ खुलेगा, या तो यह तैंतालीस आठ सौ पे खुले, या तैंतालीस सात सौ पे खुले, या तो ये तैंतालीस नौ सौ पे खुले। अगर ये तैंतालीस सात सौ से आठ सौ के आसपास खुलता है तो आपको यहाँ पर एकदम बाय का पोजीशन बनाना चाहिए। बहुत अच्छा जोन है बाय का पोजीशन बनाने के लिए। अगर ये तैंतालीस नौ सौ पे खुलता है तो यहाँ पे भी आप बाय का पोजीशन बना सकते हैं, लेकिन बाय करने के बाद अगर ये नीचे गिर जाता है तो आपको बाय साइड में क्वांटिटी को ऐड करना होगा। ऊपर की तरफ में जो टारगेट खुलेगा वो चौवालीस हजार का एक टारगेट बनेगा और चौवालीस हजार एक सौ का एक टारगेट देखने को बन सकता है। इससे ज़्यादा तेजी बनेगा तो ये चौवालीस दो सौ से लेके वापस से चौवालीस तीन सौ के एरिया को क्लेम करने के लिए जा सकता है, जो कि लगभग यहाँ हाई प्राइस के आसपास में है। तो नीचे से आप कॉल ऑप्शन ले लें, यहाँ से चौवालीस हजार के स्ट्राइक प्राइस का कोई दिक्कत नहीं, इंडेक्स ऊपर चलेगा तो ये कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। क्लियर है? ये है bank nifty का लेवल दोस्तों। इसी हिसाब से जरा हम लोग nifty के तरफ में चलें और nifty में देखें कहाँ पे क्या सिचुएशन बन रहा है। तो सबसे पहले हम लोग nifty के चार्ट को लगाते हैं आपके सामने में। अब nifty में देखें, nifty थोड़ा ज़्यादा बेहतर लग रहा है bank nifty के मुकाबले, लेकिन चलिए हम लोग ज़रा nifty के डेली के चार्ट को देखेंगे। इसने भी एक गैप अप ओपनिंग किया और गैप अप ओपनिंग करके ऊपर की तरफ में भागा, ऊपर हाई लगाया उन्नीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर के आसपास, यानी आप कह सकते हैं कि उन्नीस हज़ार छह सौ का इसका नियर में एक रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है। लो लगाया उन्नीस चार सौ सतासी का, तो आप ये कह सकते हैं उन्नीस हज़ार चार सौ पचास, ये एक सपोर्ट का काम कर रहा है। ठीक है, अभी देखिए इस कैंडल का जो लो प्राइस है ये आता है उन्नीस तीन सौ के आसपास का, तो ये अभी एक अच्छा सपोर्ट निकल के आ चुका है, तो उन्नीस तीन सौ के नीचे तो फिलहाल हम नहीं जा रहे। क्लियर हो गया। अब देखते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट पर कि कहां पर आपकी एंट्री बनेगी। तो इसने जिस तरह के पैटर्न बनाए हैं, इसने ऊपर के रेंज पर एक बॉक्स को बना दिया, बॉक्स पैटर्न बना दिया है ऊपर के भाव पे। तो हमें इस बॉक्स एरिया के ऊपर एंट्री करना है थोड़ा सेफ्टी पर्पज से। उन्नीस हजार पाँच सौ अस्सी, ये वो लेवल है जिसके ऊपर आपकी बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगी और जो टारगेट खुलेगा आपको सबसे पहला छोटा टारगेट जिसकी बात हम पहले ही कर रहे थे 19,600 का, ये एक छोटा टारगेट देखने को मिलेगा। दूसरा टारगेट आप 19,625 से लेके 19,650 तक का टारगेट लेके चल सकते हैं। याद रखें 19,800 के ऊपर जाने पर बड़ी तेजी बनेगी क्योंकि ये सबसे बड़ा हर्डल है नज़दीक में। तो आप यहाँ से 19,580 से 650 तक की यात्रा कर सकते हैं। अच्छा तेजी यानी बड़ी जो इससे बड़ा टारगेट आपको मिलने का चांस बनेगा वो 19,675 से 19,725 तक के टारगेट आप ले सकते हैं। और यहाँ पर आपको एकदम एग्जिट कर जाना है 19,700 725 पर एकदम भाग जाना है। चलिए मैं एक लाइन लगाता हूँ तो आपको यहाँ पे पता चलेगा मैं ऐसी बात क्यों कर रहा था। आप यहाँ पे देखिए एग्जैक्ट ऊपर 725 का ही हाई लगाया था और वहीं से गिरा, इसलिए वो अभी बड़ा रेजिस्टेंस एरिया है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे कह रहा हूँ कि यहाँ से आपको निकल जाना है। ऊपर से आपने जो यहाँ किया बाय किया है तो आप क्या करना है, यहाँ से बाय किया 600 के यहाँ पर से बाय किया है तो आप यहाँ 19,600 का ही कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं। कॉल ऑप्शन इंडेक्स ऊपर चलेगा तो ये कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। लेकिन अगर ये नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो हमें बिल्कुल इस बॉक्स एरिया के नीचे सेलिंग करना है 19,500 के नीचे। देखिए 19,500 के नीचे निकलने पर आपका सेल लेवल एग्जीक्यूट हो जाएगा और इस कंडीशन में जो टारगेट बनेगा वो 19,475 475 और 19,450 का सबसे पहले छोटा वाला, ये जो कल का हाई प्राइस है यहाँ पर ना, वो प्राइस आपको यहाँ पर मिलेगा। ये जो पॉइंट देख रहे हैं 450 के आसपास का। इसके बाद अगर ये तोड़ता है नीचे की साइड में तो दूसरा लेवल बनेंगे 19,425 से लेके 19,400 तक का टारगेट। ये टारगेट 19,400 पे ही जाके रुक जाना चाहिए। अगर ये नहीं रुका तो फिर से अपने एक बार लोअर लेवल को प्राइस करने टच करने आएगा, जिसका भाव आता है 19,375 से 19,350 तक वापस क्लेम कर सकता है। और यहाँ से आपको बिल्कुल निकलना है क्योंकि ये एक अच्छा सपोर्ट का काम करेगा। आपने चूंकि सेल किया हुआ है तो आप ऊपर से क्या करेंगे, आप पुट ऑप्शन लेना की कोशिश करेंगे। आप यहाँ से पुट ऑप्शन ले लें, 19,500 के स्ट्राइक प्राइस का आप पुट ऑप्शन ले सकते हैं। इंडेक्स नीचे आएगा तो ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा। ये nifty का लेवल है दोस्तों। लेकिन अगर ये nifty भी किसी कारण बस गैप अप खुल जाता है और डायरेक्टली 200 पॉइंट ऊपर खुलता है तो ये कहीं 19,750 पे खुलेगा। तो आपको पता है अभी 725 की बात कर रहे थे वो तो हडल है, तो ये उसी आसपास खुल रहा है ना, या फिर ये 19,725 पे ही खुल जाए, ऐसा भी हो सकता है 725, या ये 19,700 पे ही खुल जाए। ये तीनों में से किसी एरिया पर अगर गैप अप खुलता है तो देखिए ये तीनों ही एरिया सेल ऑन राइज है, सेल ऑन राइज है। यहाँ पे आपको सेल का ही पोजीशन बनाना है। टारगेट की साइड में आप 19,675 से 19,575 तक का टारगेट लेके चल सकते हैं। ऊपर से आप पुट ऑप्शन लेना चाहें तो जरूर लीजिए, 19,750 का भी ले सकते हैं और 19,700 का भी पुट ऑप्शन आप लेके चलेंगे। इंडेक्स नीचे आएगा तो ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। लेकिन अगर ये गैप डाउन हो जाता है और इसी तरह से नीचे खुल जाता है तो ये हो सकता है ये 19,350 पे खुल जाए या 19,300 पे खुल जाए। जितना नज़दीक हो 19,350 से 300, ये आपका बेस्ट बाय जोन कहलाएगा, बेस्ट बाय जोन। और अगर ये 19,400 पे खुलता है तो यहाँ पे भी बाइंग कर सकते हैं, लेकिन नीचे आने पर आपको फिर बाय साइड में क्वांटिटी ऐड करके चलना पड़ेगा। टारगेट जो ऊपर खुलेगा 19,425 से लेके 19,525, जो कि क्लोजिंग प्राइस के आसपास आता है। दूसरा प्राइस 19,550 से लेके 19,600 तक के टारगेट फिर देखने को बन सकता है। कॉल ऑप्शन लेना चाहें तो जरूर कॉल ऑप्शन आप लेके चलें 19,350 के स्ट्राइक प्राइस का। इंडेक्स ऊपर जाएगा तो ये कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। तो ये bank nifty और nifty का दोस्तों पूरा का पूरा व्यू है फ्राइडे के लिए, वीकेंड के लिए, 6 अक्टूबर 2023 के लिए। पसंद आया तो जरूर फीडबैक करें। बाकी Telegram channel RK trading mobile app को आप ज्वाइन कर सकते हैं लाइव मार्केट कॉल्स और स्टडी मटेरियल के लिए। लेकिन याद रखें कोई पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह यहाँ पे नहीं है। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।